करेगा जौनपुर का लोकसभा कौन लड़ेगा। और रही बात इंडिया और एनडीए का, इंडिया का पता नहीं चलेगा,
आए। कुछ लोग कह रहे हैं कि मछली से लोकसभा से उनको टिकट दिया जा रहा है, क्या सही है गलत? राजभर जी जो योगी और मोदी जी को भीख मंगवाएंगे, तमाम तरीके की बात करते थे, आज वही आपके पार्टी में फिर जुड़ गए, उनको आप क्या कहें?
ऐसा कुछ नहीं है।
में है सर कि जदयू से चुनाव लड़ने वाले हैं सांसद
मैं चाह रहा हूं वही लड़ जाएं।
धनंजय सिंह।
हाँ, मैं चाह रहा हूं वही लड़ जाएं और उन्हीं के सामने मुझे लड़ने का मौका मिले। इस बार मैं बता दूंगा, पलिहर एक बैनर बना दूंगा।
नाम सुनते मान सर एनर्जी आ जा रही है।
हाँ, एकदम एनर्जी है, मैं चाहता हूं वही लड़े।
जी नमस्कार, आदाब। मेरे साथ मौजूद हैं माने जाने नेता मनोज सिंह जी हैं, मल्हनी विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी रहे भाजपा से, लोकसभा के भी प्रत्याशी है। अभी 24 का चुनाव है, किस तरीके से चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि एक तरफ इंडिया है, एक तरफ एनडीए है, दोनों तरफ घमासान की लड़ाई है। इस बार क्या भाजपा की सरकार केंद्र में बन सकती नहीं बन सकती, मेरे साथ मौजूद हैं, ऐसे इनसे कुछ बातचीत करेंगे और पूछेंगे सर इस बार क्या चुनाव का रणनीति है आपकी पार्टी का। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद। 2024 मिशन 2024 को लेके जौनपुर में मेरी बहुत मजबूत तैयारी है, लेकिन हमारे यहाँ संगठन सर्वोपरि होता है। मेरी तैयारी तो है पूर्ण चुनाव लड़ने का, लेकिन मेरे यहाँ संगठन सर्वोपरि होता है और संगठन और नेतृत्व, प्रदेश और देश का नेतृत्व मिलकर ये तय करेगा जौनपुर का लोकसभा कौन लड़ेगा। और रही बात इंडिया और एनडीए का, इंडिया का पता नहीं चलेगा और एनडीए फिर पूर्ण बहुमत में सरकार बनाएगी। मोदी जी के नेतृत्व में पूरे देश में एक लहर है और लहर चल रही है और इस बार साढ़े तीन सौ प्लस चुनाव जीतेगा और मैं जौनपुर और मछली शहर दोनों लोकसभा जीतेगी और उसमें हम लोग सक्षम हैं और मजबूती से मेरी तैयारी है।
समाजवादी पार्टी से मंत्री रह चुके थे जगदीश सोनकर भाजपा में आए। कुछ लोग कह रहे हैं कि मछली शहर विधानसभा से लोकसभा से उनको टिकट दिया जा रहा है, क्या सही है गलत?
जगदीश सोनकर, अब मछली शहर अलग बात हो तो मैं पहले ही आपसे कहा ना कि हमारे यहाँ संगठन सर्वोपरि होता है। ये प्रदेश और देश के नेतृत्व तय करता है। राष्ट्रीय नेतृत्व लोकसभा का जो, अ, कौन लड़ेगा कौन नहीं लड़ेगा वो राष्ट्रीय नेतृत्व तय करता है, संगठन तय करता है। लेकिन भाजपा में आए हैं, अ, पूर्व मंत्री जगदीश सोनकर जी, वो तो हम लोग उनका स्वागत करते हैं।
क्षेत्र में सर हम रिपोर्टिंग करते हैं, लोग कहते हैं कि वही राजभर जी जो योगी और मोदी जी को भीख मंगवाएंगे, तमाम तरीके की बात करते थे, आज वही आपके पार्टी में फिर जुड़ गए, उनको आप क्या कहें?
ऐसा कुछ नहीं है।
ऐसा कुछ नहीं, राजनीति में कभी कोई चीज़ अस्थाई नहीं होती है। और राजभर जी आए हैं और हम लोग राजभर जी का स्वागत करते हैं। राजभर अपने समाज के बड़े नेता हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
वही सर विधानसभा में कहते थे कि भाजपा के में पिछड़ों का सम्मान नहीं, दलितों का सम्मान नहीं, अचानक क्या हो गया सर कि फिर?
भाजपा में देखिए, जब जब समाजवादी सरकार जब जब बनी है उत्तर प्रदेश में, वो सिर्फ केवल एक जात विशेष की सोचती है और उसी के लोगों का कार्य करती है, अपने जात का ही।
हम्म। जी जी।
मैं खुल के कहना चाहता हूँ, कोई गुरेज नहीं है। एक अदर बैकवर्ड उस समय अछूता हो जाता है, इसी कारण आज पूरे अदर बैकवर्ड, चाहे वो मौर्य हो, चौहान हो, राजभर हो, पाल हो, या तमाम जातियां अदर बैकवर्ड के हैं, पटेल हैं, तो ये सारी जातियां आज मोदी जी के साथ, योगी जी के साथ भाजपा में सब एकदम हंड्रेड परसेंट है। मोदी जी के नाम पर तो अदर बैकवर्ड हंड्रेड परसेंट है। इसीलिए तो सिर्फ केवल एक मुसलमान और यादव छोड़ दीजिए, सारी जातियां आपके भाजपा में है। अपर कास्ट तो ही है, ठाकुर ब्राह्मण लाला बनिया अदर बैकवर्ड भी है। इसीलिए तो इक्यावन प्लस की मैं लड़ाई लड़ रहा हूँ।
आपकी ही सरकार में मंत्री हैं गिरीश चंद्र यादव जी।
हाँ, तो क्या हुआ, गिरीश चंद्र यादव है, बड़ा दल है, भाजपा का बड़ा दल है और एक यादव को पूरे प्रदेश में यादव को सम्मान मिला है, वो भी हमारे जौनपुर के यादव हैं, दो दो बार मंत्री बने हैं। तो अब तो यादवों को सोचना चाहिए, खास करके जौनपुर के यादवों के लिए।
जी, अभी सर घोसी विधानसभा में चुनाव है, वहाँ क्या माहौल है?
हम्म। एक तरफा है, दारा सिंह चौहान जीतेंगे चुनाव वहाँ।
उनके ऊपर काली स्याही भी फेंका गया था।
ओ कोई नहीं, कोई थे समाजवादी के, कोई थे बदतमीजी किए थे, उनके साथ ऊपर कार्रवाई चल रही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं।
इस बार सर कितनी सीट आ रही लोकसभा की?
अस्सी कस्सी यूपी से अस्सी कस्सी।
अस्सी के अस्सी।
हाँ, अस्सी कस्सी टोटल।
कुछ लोग तो कह रहे हैं जो विपक्ष के लोग हैं कहीं दाल नहीं गलेगी इस बार, उनको क्या कहना चाहते हैं आप?
कहीं दाल नहीं, उनको उनकी बोहनी नहीं होगी, उनकी बोहनी नहीं होगी।
वो नहीं, नहीं
समाजवादियों की कोई लोकसभा में कोई बोहनी नहीं होनी है। अस्सी की अस्सी में चुनाव यूपी से जीतने जा रहा हूँ। और रही बात जौनपुर की, जौनपुर मेरी पूर्ण रूप से तैयारी है। जैसे मैं मल्हनी में चुनाव लड़ा था मजबूती से, वैसे मैं लोकसभा मजबूती से लड़ूंगा। इस समय अग्रेसिव होकर चुनाव लड़ के मैं रिजल्ट दूंगा, लेकिन नेतृत्व को तय करना है, नेतृत्व किसको प्रत्याशी बनाती है, लेकिन मेरी पूरी रूप से तैयारी है।
सुनने में है सर कि जदयू से चुनाव लड़ने वाले हैं सांसद जी धनंजय सिंह।
मैं चाह रहा हूं वही लड़ जाएं। हाँ, मैं चाह रहा हूं वही लड़ जाएं और उन्हीं के सामने मुझे लड़ने का मौका मिले।
हम्म।
इस बार मैं बता दूंगा, पलिहर एक बैनर बना दूंगा।
नाम सुनते मान सर एनर्जी आ जा रही है।
हाँ, एकदम एनर्जी है, मैं चाहता हूँ वही लड़े।
जी, आप खुद चाहते हैं चुनाव लड़े?
हाँ हाँ, मैं चाहता हूँ कि वही लड़े और हम उनके सामने लड़े चुनाव।
जी,
और समय बताएगा कि पल्ला किसका भारी है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
हाँ ठीक, धन्यवाद।
मेरे साथ मौजूद थे लोकसभा के प्रत्याशी मनोज सिंह जी, भाजपा के कद्दावर नेता हैं, हमेशा सुर्खियों में बने रहते हैं। इनसे बेबाकी से सवाल मैंने पूछा, इन्होंने जवाब दिया। फिलहाल हमारी रिपोर्ट आपको कैसी लगी comment करके जरूर बताएं। ऐसे ही हमारे न्यूज़ चैनल को आप देखते रहे AZAD VIP NEWS को। जय हिंद।